हाय फ्रेंड, मैं shobha thakur डिस्ट्रिक्ट मंडी जोगिंदरनगर से। आज हम बनाने जा रहे हैं सीरा, जिसे हम अपनी भाषा में सीरा बोलते हैं। देख सकते हैं आप, ये हमने गेहूं को पीस के निकाला है। गेहूं को 7-8 दिन तक भीगने डालना है और फिर उसे मशीन के द्वारा पीसना है और फिर उसे धोकर ये बनता है और इसे धूप में सुखाना पड़ता है। तो हम आज इसे बनाएंगे। इसके लिए तो हमने इसे एक बर्तन में डाल दिया है। तो उसे कम से कम 1 मिनट तक भीगने के लिए डालना है। अच्छी तरह से भीगने देना, उसमें डाल दे इसको। और फ्रेंड्स, चीनी भी भीगने डालनी है और अच्छी तरह से घुल जाए ये। और फिर इसको इसमें डालना। चीनी डालने के बाद इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देना और पानी इसमें ज़्यादा नहीं डालना, बिल्कुल कम ही डालना। मेरा थोड़ा ज़्यादा हो गया, पतला नहीं करना इसको, गाढ़ा ही रहने देना। और फिर इस कढ़ाई लेनी और कढ़ाई में घी डाल देना। कम से कम 4-5 चम्मच देसी घी हो चाहे बाज़ार का हो, कोई भी ले सकते हैं आप लोग। इसे भी हम चूल्हे में बना रहे हैं, तो लकड़ी की वजह से ये कढ़ाई भी पूरी काली काली हो गई है। तो इसको अच्छी तरह से गर्म करना है घी को, बिल्कुल गर्म हो जाए तो तब उसमें हम डालेंगे सीरा। तो फ्रेंड्स, ये गल गया है और गरम भी हो गया है।
अभी थोड़ा और गर्म होने देंगे हम। ये सीरा जो बना रही हूँ मैं, ये ब्रेकफास्ट के लिए बहुत अच्छा है और ताकतवर भी होता है। आप बच्चों को भी दे सकते हैं, बच्चों के लिए भी बहुत अच्छा है। फ्रेंड्स, हम इसको इसमें डाल रहे हैं। चम्मच डालने क्यों रखा है अंदर। अब इसको हिलाते रहना जब तक ये जकड़ न जाए आपस में। आप इसमें गरी या दाख, बादाम, किशमिश, काजू कुछ भी ले सकते हैं अगर लेना चाहो तो। हम इसे सिंपल सा बना रहे हैं। लकड़ी का के। तो फ्रेंड्स, ये बन के तैयार हो गया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और प्लीज़ घर पे ज़रूर बनाएं, इसको ट्राई ज़रूर करें। Thank you.